अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे benefits of computer कि हमारे पास कंप्यूटर के बेनिफिट्स क्या क्या हैं, वो क्या वजूहात हैं, वो क्या फ़ायदे हैं जिसकी वजह से हम अपना कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। तो पहला और बहुत इंपॉर्टेंट जो बेनिफिट है हमारे पास कंप्यूटर का वो है speed, कि जो कंप्यूटर है वो कोई भी काम बड़ी तेज़ी के साथ करता है। एक काम जिसे मैं करने में हो सकता है एक घंटा लगा दूं, वही काम कंप्यूटर क्या कर सकता है, विद इन सेकंड्स कर सकता है। मिसाल के तौर पर मिसाल के तौर पर मुझे कहा जाता है कि मुझे वन से लेकर थाउजेंड तक जितनी भी वैल्यूज़ हैं उन्हें क्या करना है, उन्हें प्लस करना है, उन्हें ऐड करना है। अब होगा क्या, इन्हें ऐड करने में मुझे तो बीस से पच्चीस मिनट या इससे भी ज़्यादा का वक्त लग सकता है। लेकिन अगर वही काम मैं कंप्यूटर को दूँ, कंप्यूटर को कहूँ वन से लेकर थाउजेंड तक तमाम की तमाम जो वैल्यूज़ हैं उन्हें प्लस करना है, उन्हें ऐड करना है, कंप्यूटर विद इन सेकेंड्स मुझे उन्हें ऐड करके अपने जो रिजल्ट हैं वो प्रोवाइड कर देगा। तो कंप्यूटर ने क्या किया, कंप्यूटर ने वो काम बहुत तेज़ी के साथ किया, बहुत speed के साथ किया। तो पहला और बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये है कि कंप्यूटर आपका कोई भी काम बहुत speed के साथ करता है। सेकंड हमारे पास क्या है बेनिफिट कंप्यूटर का, वो है consistency, कि कंप्यूटर अपना काम बड़े तसलसल के साथ करता है। अगर एक काम कंप्यूटर को कहा जाए ये काम आपने हज़ार दफ़ा करना है, तो वो क्या करेगा, हज़ार दफ़ा वो काम बगैर किसी रुकावट के, बगैर थके, बगैर किसी प्रॉब्लम के वो काम रिपीट करता जाएगा, करता जाएगा। लेकिन अगर वही काम मैं एक शख्स को कहूँ, किसी आम आदमी को कहूँ, किसी इंसान को कहूँ कि आपने ये काम हज़ार दफ़ा करना है, तो वो काम जो है, वो जो शख्स है वो वो काम अच्छे से नहीं कर पाएगा। वो पहली दफ़ा करेगा अच्छा होगा, दूसरी दफ़ा करेगा, तीसरी दफ़ा करेगा, लेकिन जैसे जैसे वो वही काम बार बार करता जाएगा उसकी जो उस काम को करने की सलाहियत है वो कम होती जाएगी, वो थक जाएगा। इंसान जो है वो एक काम अगर बार बार करे वो थक जाता है। कंप्यूटर हमारा थकता नहीं है। अगर आप एक काम उसे हज़ार दफ़ा कहेंगे वो हज़ार दफ़ा कर देगा, दस हज़ार दफ़ा कहेंगे वो दस हज़ार दफ़ा कर देगा, एक लाख दफ़ा कहेंगे वो वही काम एक लाख दफ़ा भी कर देगा, लेकिन उसकी जो एक्यूरेशन में, उसकी करेक्शन में, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये क्या है, हमारे पास एक बेनिफिट है कंप्यूटर का। कंप्यूटर है अपने काम के अंदर कंप्यूटर बहुत कंसिस्टेंट है। नंबर थर्ड हमारे पास बेनिफिट क्या है कंप्यूटर का, वो है precision. कि कंप्यूटर अपना जो काम है वो बड़ी बारीकी के साथ करता है। कंप्यूटर का जो भी कंप्यूटर काम करता है उसमें किसी भी किस्म की इनकरेक्टनेस होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। वो अपना काम हंड्रेड परसेंट मुकम्मल करता है। उसमें किसी भी किस्म का कैलकुलेशन में या किसी भी काम के अंदर जो काम कंप्यूटर करता है किसी भी किस्म का प्रॉब्लम नहीं हो सकता। मिसाल के तौर पर अगर कंप्यूटर कहा जाए कि आपने ये काम एक मिनट के अंदर करना है, तो कंप्यूटर क्या करेगा, कंप्यूटर वो जो काम है वो उसी मिनट के अंदर अंदर ही करेगा।
वो एक मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लेगा उस काम को करने में, यानी कि वो अपना जो काम है वो बहुत बारीकी के साथ करता है, उसमें किसी भी किस्म की आपके पास इनकरेक्टनेस नहीं हो सकती। इसके अलावा कंप्यूटर की जो नंबर फोर्थ पे बेनिफिट है वो है reliability. reliability मीन्स कि कंप्यूटर को हम जो इंस्ट्रक्शंस देंगे कंप्यूटर उन्हीं इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक ही काम करेगा, वो उन इंस्ट्रक्शंस के अलावा कोई भी काम नहीं करता, वो अपनी मर्ज़ी से कोई भी काम नहीं करता। मिसाल के तौर पर अगर मैं एक शख्स को कोई काम करने के लिए कहूँ और किसी कंप्यूटर को भी एक काम करने को कहूँ, तो अब पॉसिबिलिटी क्या है, वो शख्स उन इंस्ट्रक्शंस की खिलाफ वर्जी कर सकता है, लेकिन कंप्यूटर ऐसा कभी भी नहीं कर सकता। कंप्यूटर वही काम करता है जो हमने उसे इंस्ट्रक्शंस दी हैं, वो उन इंस्ट्रक्शंस से अलग कोई चीज़ नहीं करेगा। हाँ, ये हो सकता है कि मैंने वो इंस्ट्रक्शंस गलत दी हों तो वो काम गलत हो जाए, लेकिन अगर मैंने वो इंस्ट्रक्शंस ठीक दी हैं तो कंप्यूटर वो काम को बड़े अच्छे से कर देगा। लेकिन अगर उसी जगह उसकी जगह पर मैं एक शख्स को कहूँ कि आपने ये काम करना है, तो हो सकता है वो जो शख्स है वो मेरी इंस्ट्रक्शंस को फॉलो ना करे, उसे वो इंस्ट्रक्शंस अच्छे से याद ना रहे। लेकिन कंप्यूटर को जो इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं कंप्यूटर बिल्कुल एक्यूरेट हंड्रेड परसेंट उन्हीं इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक अपना काम परफॉर्म करता है। तो ये तमाम के तमाम क्या थे, ये हमारे पास चार बेनिफिट्स थे हमारे कंप्यूटर के। ये कंप्यूटर का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं, इन बेनिफिट्स की वजह से हम क्या करते हैं, अपने कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.